hello friends very warm welcome to LK Academy I hope every one of you is safe and doing well at your home and preparing for your upcoming examinations तो आसा थे आपने आपनो current affairs नो November part 3 start करीशु बराबर नोवेंबर सीरीज ना बै लेक्चर तमने अल्रेडी मढ़ी चुक्या चे तो इस आर करेंट अफेस लेक्चर नोबर 7 बराबर एक कोट थी आपने शरुआत करीशु ने कोट आपयो चे वॉल्ट डिजनी ये तो वे तो जिना ट्रेट स्टार्टेड इस टुक्विट टौकिंग एंड बिगीन डुइंग तमें भले गमेदे टू केह शो के मारे आप्जाम पास करवानी चाए आप्जाम पास करवानी चे जियां सुधी तमें ना पर काम करवानी शरुआत नहीं करो तियां सुधी कोई परिणाम आपने मडवानू ना थी बराबर अने एक ज रस्तो छे कोई पने एक्जामिनेशन पास करवानू दरेक सब्जेक्ट दरेक टॉपिक आपने बराबर आवड तो हवो जो ये बराबर जयां जया तमने डिफिकल्टीज लागे छे गे इन टच विद दी रिस्पेक् आवड अट टाइम तमें क्लिएर करता जाओ बराबर तमें विचार्च हो कि जिया रे लोगडाउन ओपन थाषिए धवद हो जिया रे आपने डॉट क्लिएर करी लाईशू बराबर तियारनी परिस्तितिया आपड़ने खबर ना थी तो बेटर के थामें कॉल करो मेशज क तमारा डाउट क्लियर करदा जाओ, ये थी करिने तमारो इटलो पाट क्लियर थे तो जै और एक टोपिक तमारो तैयर था तो जाई चालो, तो आज नोज आपनो फल्लो टॉपिक छे देचे, बार मी ब्रिक्स समिट, मराबर ब्रिक्स ए पाँच देशों नो बनेलो संगठ हैं चे अधवादो सम्मूँ छे, B, R, I, C, S, B as in Brazil, R as in Russia, I as in India, C as in China, S as in South Africa, तो आप पाँच देशों नो बनेलो संगठ हैं चे तेने ब्रिक्स नाम अपफ़ा माव्यू छे, COVID रोग चाड़ा ने कारणे जे ट्रावेल रिस्ट्रिक्षन छे, तेने लईने, वर्चुवल समिट मड़ी छे, एडले कि ओनलाइन समिट मड़ी छे ने आप पाँचे देशों ना वड़ाओ, ओनलाइन रिते एक बीजा साथे वार्तालाप करियो छे, तो भारत ना वड़ा प्रदा ने आतंकवाद, COVID-19 ने रोग चाड़ों ने वैश्विक संस्थाओं मा सुधारानी जरूरियत जेवा मुद्दाओं ने ध्यानमा राखी ने, ओनलाइन योजाएल बार्मी ब्रिक्स समीट ने संभोधित करी, छे, रशिया आ वर्षे ब्रिक्ष नू यजमान न अध्यक्षदू, बनाबर तो आतमारा माट अगत्याना क्वेस्चन थाई जशे के 2020 मां ब्रिक्स समीट नी अध्यक्षदा कोणे करेली तो तमारों जवाब हसे रशिया, समीट माँ भारत नू स्टेंड सुवाथू, जो अपड़े गया वक्ते स्टेंड नी पन वाद करी, शांगाई कॉपरेशन ओर्गेनाइजेशन विशे वाद करी, त्या पन भारते जे सार्वभोमत्वन इंटीग्रेटी नो जे मुद्धो हतो बरा, अबरके बाई बॉडर डिस्प्यूट ओचा होवा जो ये देशों वच्चे, तोज देशों नू डेवलपमेंट बराबर रिते, योग्य रिते थाई शके, एज वाद भारत ये पन उठावी जे, कारण के आपनू चीन साथे छेल्ला गणा समय थी, लद्धा अखने अरुनाजल परदेश खाते, आपनू बॉर्डर डिस्प्यूट चालिया करेचे, बराबर अवे जो एशिया नी साउथी बे मुट्टी शक्ति होचे, चाहिना ने भारत ये जो आपसमा लडवामा पोथानो समय वेस्ट करे, तो इनो कोई सारू परिणाम मढवानू नदेले, भारत ये इच्छे जे कि अवे बनने हो देशो योग्यार इत पोधानो विकास करी शके, बराबर अने एक यारे शक्या चे जै जे रे बॉडर पर शांती होई, आतंक वादने लएकने भारत ये पोधानो स्टेंड जेजे जे पोधानो जे पक्स चे ते साफ करेओ, आतंक ने समर्थन प्रायोजित क ब्राजीलीया गोशना साथे सारीरीते गोटवायल जेने आतंकवादना तमाम स्वरूपो औने प्रागत्यमा वखोड़ियो चे तो ब्राजीलिया डिकलेरेशन सूचे कि बाई आतंकवादने खतम करवानों इन एनी फॉर्म ओफ टेरर ने आपने खतम करवानों इस ब्राजीलिया डिकलेरेशन मा के वाम आवियो चे आ वर्ष नी शरुवात मा आतंकवाद विरोधी मुद्धे भारत ना वार्षिक ठरावने संयुक्त रास्ट्रा महाँ जबाइड लेगे United Nations नी General Assembly नी प्रथम समीती मा सर्व सम्मधिती स्विकारवा मा आवियो हतो जणे आतंकवाद सामेना युद ने पन मजुबुत बनावियो छे तो कारण के भारत नू स्थान अंतररास्ट्रीय स्थरे भारत नू जे पॉलिटिकल स्टेटस छे अन्ने जे डिपलोमेटिक स्टेटस छे ते दीरे दीरे वधुतु जाई छे इटले युनाइटेड नेशन्स मा पन भारत ना प्रस्थावित ठरावोने अगत्य आप्वा मा आवे छे COVID-19 रोगचाणा विशेवाद करवा मा आविदो भारते COVID-19 नी रसी ना उतपादें पर ब्रिक्स देशो वच्चे सहकार ना मुद्दाने द्यानमा लिदो अतो भारत छे रश्या छे ने चाइना छे आब अधिड डेवलपिंग इकनोमिस छे COVID-19 विश्वानी पुन्हा प्राप्ति माइड लेगे जे री एस्टाबलिश करवा मा इकनोमिस ने री एस्टाबलिश करवा मा ब्रिक्स देशो नोंधपात्र भूमिका बजाऊ शे कारण के अर्थ शास्तर ने जो कही ठाई तो दुनिया नी अन्य अर्थ वियवस्था वर वाश्विक अर्थ वियवस्था पर पण असर पड़े औन इटला माटे आ देशोने इकनोमिस टेबल रहवी बो जरूरी छे बारते ब्रिक्स देशो वच्चे वेपार वदारवाना आवकास पर पन प्रकाश पाड़ियो चे तो कई रीधे ब्रिक्स देशो वच्छे ट्रेड वधारी शकाई बराबर ओल्रेडी आपड़ी वो गाड ट्रेड एस्टाब्लीश चे परन्थु एने कई रीधे वधारी शकाई ते अंगे पन ब्रिक्स समीट मा भारत भरफ्ती चर्चा करवा मा आवी बराबर नेक्स्ट आपड़ो जे टोपिक छे तेछे एथियोपिया मा संगर्ष बराबर जो एथियोपिया आपड़ने संबड़ेलों संबड़ेनों नाम लाग्षे केम करण के 2029 ना नोबल पूरसकारों जे आपड़े वाद करेली त्यारे एथियोपिया ना प्राइम मिनिस्टर मिस्टर एबी ने एबी एहमद ने नोबल पूरसकार शांति नोबल पूरसकार आपफ़ामा आवेलो अने हवे आवर छे एथियोपिया मा आपण संगर्ष जोवा मड़े छे इथियोपिया श्मू छे तो के इस्टन आफरीगानों बरा आबर नोर्थ इस्टन आफरीगानों एक दीश छे एनु जेओग्राफिक लोकेशन तयो इथियोपिया ना वड़ा प्रदान एबी एहमदे टिग्रे प्रदेश मा नागरिक संगर्ष मा आविशके देवी चिंता वच्छे लशकरी कारियवाही चालू रखवानी प्रतिक्रिया आपी जे बराबर तो त्या मिलिटरी एक्षन अत्यारे पन चालू जे अने जुआ जे बौडर लाल बौडर दी हाइलाइट करेलो प्रदेश छे त्यां सिविल डिसोबिडियेंस मुव्मेंट त्यारे चाली रहेली जे बराबर आन्दोलानों चाली रहा छे जेने कारणे त्या मिलिटरी नी एक्षन लेवानी त्याना वड़ा प्रदान जे चे ए बी एह मद तेमने ए मंजुरी आपी छे बराबर आन्या आक्षो तामार प्रदेश पर युद्नी घोषणा करी छे पुरूस्ट पुमिशू चे बराबर आन्या आक्षो त्यारे चाली रहेली बराबर आने कारणे गणा बदा जे सिविलियन्स होई जे आम नागरीक होई सामन्या नागरीको ने जान जता बचे लिए इटला मटेमने शांति नोब चे तो एपरिल भी हजार अडार मा एथियोपिया ना वड़ा प्रदान बनिया पची एबी एह मदे राजकिया विरोध तरफ पहुची ने वहरी ने लोक्षाही सुधारानी शरूआत करी हादी मीडिया पर जे कर्ब लागेला दे जे बंदीशो लागेली हादी जे बैन ल गेला दा देने उठावी ने, एरिट्रिया साथे शांथी प्रकृरियानी शरूआत करीने। गणा बदा सारा काम करेला शांथी नी प्रोसेस नी शरूआत करीने इटला माड पगलाओ ने कारणे तेमने 2021 नो शांती नो नोबेल पुरसकार आपफा मा आवेलो एरिट्री आये TPLF नू शपत लिदेल दुश्मन छे जे टिग्रे प्रदेश साथे लांबी सरहाद वहचे छे तेमने TPLF ने वरिस्ट सरकारी होद्दा परती बन हटाविया छे सरकार ना हाथ मा वधू मा वधू शक्ति केंदरित करवाना देमना दबान थी TPLF ने देमने सू करिऊ छे सरकार थी अलग करी दी दी छे एबी ए एक नवू राजकिया गटबंदेन मनावियू छे समरुद्धी पार्टी जे चे एथियोपियन पीपल्स रिवॉल्यूशनरी डेमोक्रेटिक फ्रंट बराबर EPRDF न बधा गटको TPLF सिवाई नवा मंच मा जूड़ाया चे तो ये भी है मदली ये वू इच्छे चे के बाई TPLF ने कोईपन प्रकार नी राजकिय शक्तिय प्रदेश मा अपफामा नहीं आवे अने एनेज कारणे TPLF टिगरे प्रदेश मा बराबर जया तेमनू प्रभूत्व वधू चे दियाए आंदुलन चलावे छे सरकार सामे जयारे संगीय सरकारे कोरोना वाईरस रोक्चाडाने ठाकी ने ऑगस्ट बेहजार एक्वीस नी सामानिय चूटनियों स्थगित करी चे त्यारे टिगरे राजकारणी योए देमना पर सत्ता हडबवानों आरोप लगावियो चे अने सप्टेमबर मा प्रदेश मा सरकार नी आउगण ना करीने चूटनियोजी हाथी बेराबर वधता तनावना पगले साइन्यमथक पर हुमलाओ पन अत्यारे त्यारे त्यां चालो जे तो जो गणाबदा मीडल इस्ट ने आफ्रीकाना देशों छे के जहां नागरीको बोताना हको माटे लड़े चे बेराबर अने कट्टर वादी संगठ आनो छे जे ओ प्रभुत्व जमावीने बराबर गणाबदा प्रदेशों पर प्रभुत्व जमावीने त्यानी जे स्थापित सरकार छे देने उथलावनो प्रयास करे छे on the basis of religion बराबर तो एथियोपिया पन आज प्रकार नू civil disobedience movement नो भोग बनेलू रास्ट्रा छे बराबर इंडिया ने एथियोपिया वच्चे केवा रिलेशन छे तो एथियोपिया इस वन ओफ दी लार्जेस्ट रेसिबंस ओव लॉंग टम कंसेशनल क्रेडिट फ्रोम इंडिया इन आफ्रिगा तो एथियोपिया ने भारत सरकार गणा समय थी सॉफ्ट लोन आपी ने मदद करे छे एक बिलियन यूएस डॉलर नी थी वधूनी मदद अत्यार सुधी आपने करी चुक्या छे जे मारूरल इलेक्ट्रिफिकेशन शुगर इंडेस्ट्री आने रेल्वेस ने जे प्रोजेक्ट्स चे तेना माटे आ लोन अल्डेडी आपवामा आवी जे बराबर त आपना जे ट्रेड छे थी एथियोपिया साथे अल्डेडी एस्टाबिश चे ने गणा बदा युएस डॉलर नो ट्रेड आपने एथियोपिया साथे करिये छे एने वदू घाड बनावा माटे ना प्रयत नो बाइलेटरल रिलेशन ने वदू घाड बनावा ना प्रयत नो बनने देशो आवार नवार करता रहे जे इंडियान मिशन हैस बीन इसेलिब्रेटिंग इंटर ने घडेडर यूगा इन एडि एडिस अबाबा मिशन हेल्ड गांधी एडरेड 150 सेलिब्रेशन इन एडिस अबाबा इन ऑक्टोबर 20, 20th October 2020 मा गांधी एडरेड 150 इनीपण उज़मणी धिया घरवा मा आवेल नेक्स्ट जे अपनों टॉपिक छे देछे जेंडर रेशियो औने भारत लेगे जे पुरुष अने महीलाओनों जे सेक्स रेशियो औने अनी भारत माँ शूं स्थिती छे तेनों एक रिपोर्ट बार आवियो छे तो ताजे तरमाँ सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम पर आडार न अहेवाल मुजब अरुनाचल प्रदेश मा वेश मा जन्म समये उत्थम अरुनाचल प्रदेश मा जन्म समये सखहल रुष्टिव याद राखवाना जन्म समय सेक्स रेशो कया राज्यमा सवुथी समय नो link घुनлем efforts तर वस्ती ना link gap ने नक्षो बनावानु बराबर एनना पर focus करवानु ये भारत नूश्यक क्रें आवनारा समय मा रजिस्टर जेनरल ओफ इंडिया शूँ छे तो रजिस्टर जेनरल ओफ इंडिया नी स्थापना ओगनी सु एकसथ मा करवा मा आवेली आने दे मिनिस्ट्री ओफ होम अफेर्स एडले के गुरू मंत्रा लईना नेजा हेटर कार्य करे छे इट अरेंजिस, कंड़क्ट्स, एनालेसिस दे रिजल्ड ओफ देमोग्राफिक सर्वेज ओफ इंडिया इंक्लूडिंग सेंसस ओफ इंडिया एंड लिंग्विस्टिक सर्वे ओफ इंडिया तो बो महत्वनी जानकारी आपडा माटे के जे 10 वर्षे जे वस्ति गणत्री करवामा आवे चे बराबर हमना 2021 मा वस्ति गणत्री थशे परन्तु COVID-19 ने लिदे जे समग्र प्रक्रिया चे तेने बनी शके के थोड़ी पाची ठेलवामा आवे तो जे वस्ति गणत्री चे ते रजिस्ट्रार जेनरल ओफ इंडिया द्वारा कंडक्ट करवामा आवे चे दी पोजीशन ओफ रजिस्ट्रार इस यूज़ली हेल्ड बाइ सिविल सर्वंट होल्डिंग दी रेंक ओफ जोइंट सेक्रेटरी तो जेम्णे यूपी एसी नी परिक्षाओ पास करी होई बराबर हमने जोइंट सेक्रेटरी लेवल सनधी अधिकारी ने रजिस्ट्रार जेनरल ओफ इंडिया ना पदे नियुक्त करवामा आवे चे बराबर ताटली वस्तु अपने याद राखवानी तमबारा माटे होमबर्क माई एक वस्तु कि ताजे तरना रजिस्ट्रार जेनरल ओफ इंडिया कौन छे बराबर हालना प्रदेश मां 10,000 पूरुषों नी संक्या नीसा में 1084 स्त्रियों नो जन्मत है हो छे त्यार बाद बीजा नमबरे नागालेंड छे मिजोरम छे अने चोथा नमबरे केरण छे गराबर तो प्रथम चार राज्यों कया कया चे अरुणाचल प्रदेश, नागालेंड, मिजोरम अने केरण अने 10,000 पूरुषों है स्त्रियों नी संक्या दमने तमारा स्क्रीन पर आपेली छे नागालेंड मां स्त्रियों नी संक्या दर हजार पूरुषों है 965 छे मिजोरम मां ते संख्या नाउसो चोंसेट छे अने केरड मां संख्या नाउसो ने तेसट छे मनिपूर मां 757, लक्षय द्वीप मां 839, अने दमण अने दिव मां 877, पंजाब 896, अने गुजरात मां 896, साउथी वधू लिंग रेशियो नों दायो छे बराबर दापणे गुजरात नी जेलिंग रेशियो छे, सेक्स रेशियो छे, ते आपणे यहाद राखवानों दिल्हीमा लहिंगीक गुणोत्तर 939, अने हर्याणानो लहिंगीक गुणोत्तर 999, ने चाउद नों छे आगुणोत्तर 13 राजियो ने केंदर शासीत प्रदेशो द्वारा पूरा पाडवामा आवेला डेटा ना आधारे नक्की करवामा आवियो होतो कारण के बिहार, जार्खंड, महारास्ट्र, सिक्कीम अने उत्तर प्रदेश तता पस्चिम मंगार जिवा छो राजियो नी जरूरी महाई थी हालपूर्ती उपलाब्द न थी 2011 वस्तिगणत्री प्रमाणे मुख्य राजियो एं करोड огने ते थी वदू वस्तिधरावता राजियो छे बराब एक करोड थी वदू वस्तिधरावता जे राजियो छे तेलो कोनो लईंगीक रेशियो आपने यह स्कुरीन पर जोळू बराबर आने जो तमने यहां नक्षा माती पन खबर बड़ी जेशे बद्दा जे मेजर राज्यों छे तेलो कोनो जे लिंग रेश्यों छे लाइंगीक रेश्यों छे ते तमने स्क्रीन पर आपेलो छे नेक्स्ट आपना जे टोपीक छे आपना इंटर्नेशनल रिलेशन साथे संबंधित छे बराबर ने आपना इंटर्नेशनल रिलेशन ने व्याक्याईद करे छे युवे ई साथे तो ताजे थर्मा United Arab Emirates संयुक्त आरब अमिराट द्वारा Golden Card Visa नमनी एक नवी योजना स्टार्ट करवा मावी छे तो ताजे थर्मा अने एनी भारत अत्वा तो भारतिय विद्धियार्थ यो अत्वा तो भारतिय प्रोफेशनल्स भारतिय कारिय करो छे जे कामदारों छे तेना पर शूँ असर्थासे ते अपने जुवानों छे तो ताजे थर्मा संयुक्त आरब अमिराथ द्वारा PhD धारको चिकित सको इजनेरो तेमाज अमुक युनिवर्सिटियो ना स्नातको सहितना वदू व्यावसाईको माटे 10 वर्ष ना गोल्डन कार्ड विजा अप्फानी मन्जूरी अप्फामा आवी छे गोल्डन विजा ए रोकान द्वारा नागरिक्त्व अत्वा रोकान कारियक्रम द्वारा रेसिडेंसी विजानो प्रोग्राम छे ते धनाध्य विदेशी नागरिकोने निर्देशित करवा मा आवे छे के जियो चोकस देशमा मुठा प्रमाण मा नाणा द्वारा अत्वा संपत्तिनी खरीदी करीने निवासो मिडवा इचता होई जो तमारे UAE मा सेटल था वो होई तो तमें पियेजदी धारग होई चिकिट्सक केटेगरी मा आओथा होई अथवा तो इजनेर होई अथवा तो अमुग यूनिवरसिटी सनाथक जो तमें आपेटेगरी मा उता होई तो तमने UAE 10 वर्ष माटे गोल्डन कार्ड वीजा आप शे ए गोल्डन कारड physician तो आ वीजा द्वारा जो धमे ना रेसेबरंट रहुता वीजा धारग हो तो ते वीजा धारक वार्गोने तेमना फरीवारोने 10 वर्ष शुधी UAE मा रहठाण नी सुवीदा आपेछे पात्रत आपड़ेड़ी आगड़ जोई लिदू डॉक्तरेट नी डिग्री धरा होता तमाम धारको तभी भी डॉक्तर होने कंप्यूटर इलेक्ट्रोनिक्स प्रोग्रामिंग और इलेक्ट्रिकल तेमाज बायो टेक्नोलोजी ने इज यूए इमा रहता उच शाड़ा ना विद्यार्थियो जे देशमा टोचनुस्थान मेडवे छे अने अमुक यूनिवर्सीटी ना विद्यार्थियो जेमनी पासे 3.8 अत्वा देथी वदू नी ग्रेड़ पोइंट सरेराश चे जीपीए चे बार आपने यूनिवर्सीटी विजा माट अपलाई करीशों को आना थी भारत ना गणा बदा लाखो लोको ने आना थी फाइदो थाशे फेर फारो पली डिसेंबर बेहजार वीस थी अमली बन शे बराबर अने रिसेंट डेवलप्मेंट इवेंट्स इन यूए इसू छे तो आपने यूए नो जे मार्स मिशन छे चंद्र मिशन जे तेना विशे अपने अल्रेडी भूतकार ना अपना लेक्चर्स मा अल्रेडी अपने वात करी चुकिया छे मार्च बेहजार ओगनिसमा 46th session of the council of foreign ministers of the organization of Islamic cooperation was held in Abu Dhabi where India was invited as a guest of honor जूओ कैम के UAE नो अध्यक्षा दू अने UAE ने भारत ना संबंदो गणा सारा छे छे छिल्ला वर्षों मा ये संबंदो अत्यारे टोच पर छे तो OIC जे मुस्लिम बहूल देशों नू संगठ हैं छे बराबर जे जे देशों में मुस्लिम बहू मती छे ते लोगों नू संगठ हैं छे तिया भारत ने guest of honor थरीके बोलावा मा वेलों ने भारत थरफ थी आपना विदेश मंत्री ते समय ना विदेश मंत्री सुष्मा स्वरा जे guest of honor थरीके OIC नी जे बेठा गदिदे महाजरी आपेली बराबर पाकिस्ताने बोलावा सुधी नी वात करी दिदेली छेदा पनी UAE की देलू के वै पाकिस्ताने बोलावा करवू होई तो इवेंट ने बोईकोट करी चके छे भारत guest of honor थरीके आउशेज आउशे जुओ आपनू स्टेटस चे त्यारी UAE ना संबद्धो साथेनू बराबर UAE ना मार्स मिशेन विश्य आपने वात करी चुगिया चे जेनू नाम शूँ अपफाम आवेलू छे होप बराबर अने UAE ना चंद्र मिशेन विश्य पन आपने अल्रेडी वात करी चुगिया चे चालो नेक्स्ट चे टोपिक छे देच आपनो नवी रामसार साइटस तो ताजे तर्मा छेल्ले जेर आपने रामसार साइटस नी वात करी त्यारे ओगण चाडिस रामसार साइटस सुधिया अपने पहुचेला बराबर जे वेटलेंड जे बीनी जमीन छे देना साउरक्षण माटे रामसार कन्वेंशन पर सिगनेचर करवा मा आविया जहने भारत एनू एक पक्स छे एनू एक पार्टी छे ताजे तर्मा महारास्ट्र ना बुलद ना जिल्लाना लोनार खाते उलका तड़ाव बराब अनि उगणी स्वेको तेर मा इरान ना रामसार शहर मा आ कन्वेंशन आ करार पर हस्ताक्षर करवा मा आवियले एटले ने रामसार कन्वेंशन तरीके उडखवा मा आविया जिटला पन साइट्स चे देने रामसार साइट्स तरीके उडखवा मा आविया जह आ वर्ष नी काबर तल्वेटलेंड बिहार ने आसन कंजर्वेशन रिजव उत्राखंड ने बण रामसार साइट तरीगे न्यूक्त करवा मा आवियादा नवीन तम समावेश साथे ताजे तरमा भारत मा रामसार साइटस नी कुल संक्या 31 छे नवेंबर 2020 प्रमाने 31 छे जे दक्षिन एशिया ना कोईपन देश मा सवती बधार वाचे लोनार तड़ाव सुझे तो जू आ वर्षो पेला उलका बडवा थिया तड़ाव नी रचना थाईली एटले आने लोनार तड़ाव केवा मा आवे छे डेकन प्लेट नी ज्वाडा मुखी बेसाल्ट नी खड़क मा आवेलू लोनार तड़ाव पात्री सजार थी पचास हजार वर्ष पहला उलका नी असर द्वारा बनाववा मा आवियो हतू तड़ाव लोनार वाइल्ड लाइफ अभ्यारणियानों एक भाग छे बराबर लेक लोनारे वाइल्ड लाइफ अभ्यारणियानों एक भाग छे जे मेलगाट टाइगर रिजव ना एकिकृत नियंदर नहें ठड़ावे छे ते लोनार क्रेटर तरीके बन ओड़काई छे अने ते एक सुचित रास्ट्रिय भू वार्सानू समारक पन छे भाउगोलिक वार्सो ए भूस्तर शास्त्रिय लाक्षनिकताओनो संदर्ब आपे छे जे पृत्वी ना उतक्रांती ना इतिहास माटे स्वाबाविक अत्वा संस्कृतिक रूपे नोंधपात्र प्रदान करे छे अत्वा देनो उप्योग सिक्षण माटेबन थाईशके छे नासिक जिल्लाना नंदूर मधमेश्वर पक्षी अभ्यारणिया बचे ते महारास्ट्रानू बीजु रामसार स्थर जे जो गुजरात में एकज रामसार स्थर जे जे छे नड़ पक्षी अभ्यारणिया जेरे महारास्ट्रमा बे रामसार साइट्स अवैलेबल छे ये चे मधमेश्वर पक्षिअभ्यारणियाने त्यार बाद चे बीजू लोनार तडाव तडावनों पाणी खुबज खारू और एक शार्यूक थोई छे तथा तेमा एनारोब्स साइनो बेक्टेरिया और फाइटो प्लेंक्टोन जेवा विशेश सुक्ष्म जीवो हाजयर छे बिजी वात करीले ये सूर सरोवर तडाव आगरा तो त्यने सूर सरोवर पक्षिअभ्यारणियाने अंदर आवेला किथम तडाव तरीके पुण उडख्वामा आवे छे तो सूर्द सरोवर तड़ावनों बीजू नामसू छे कीथम तड़ाव जेने वर्ष 1901 मा पक्षी अभ्यारणिया तरीके गुशित करवामा आवियो हतू स्थान ग्या छे तो आदड़ा उत्तर प्रदेश न आगरामा यमुना नदीनी साथे आवेलू छे सूर्द सरोवर पक्षी अभ्यारणिया नो विस्तार 7.74 किलोमीटर जेटलो हतो जे आजे स्थाना अंतरित अने रहवासी बक्षियों नी 165 वदू जातियों गर छे तेमा नुरुत्य करनारा रींच ने बचावा माटे रींच बचाव केंद्रपन छे बराब जे डांसिंग बेर जेने केवाई तो तेनू बचाव केंद्रपन तेज अभ्यारणिया मा चलावा मा आवे छे अवे लाब सूत हैं गोई स्थान ने जीर रामसार साइटस नो धरज्यों मुड़त्यार तो रामसार साइटनार साइटने अंतररष्ट्यय प्रसिद्धी मढशे औने प्रतिस्टानी दरष्ट्यय बढ़तेने लाब मढशे तेयों ने सम्मेलन नी अनुदान द्वारा इटले के ग्रांट द्वारा नाना किया सहाई पण मढशे अने रास्ट्रिय अने साइट संबंदित समस्या ओपर निश्णांत नी सलापाण मढशे अवे जे रामसार कन्वेंशन अन्तरगत जे एन्वार्मेंटलिस्ट जे बराबर जे परियावरण विदो छे के एट्मोस्फियर अंगे काम करता जे वाइगना निक हो जे तेलो को नी सलाप द्वारा एनू संब्रक्षन करवा मा आऊशा बन्नेव रामसार साइट नूँ बराबर निया आचे स्क्रीन पर तमने देखाई जे रामसार कन्वेंशन विशे नी तमाम मही दी जे अपने अल्रेडी घणीवार डिसकस करी चुगया जे तो रामसार कन्वेंशन विशे अल्ग अल्ग रिते नी घणीवार चर्चा करी चुगया जे मोंट्रयूक्स रेकोर्ड पन आपणा माटे खास अगत्या नू बराबर जे रामसार कन्वेंशन विशे रामसार सुची विशे एक भाग च्छे नेक्स्ट टॉपिक जे छे ते छे आरसी इपी नी शरुवात सुचे आरसी इपी तो छे एछे एछे रिजियोनल कॉम्प्रिहेंसीव इकनोमिक पार्टनर्शिप बराबर आसियान देशों छे तो आसियान देशों अन्य चो देशों साथे मड़ीने एक संगठन नी रचना करी छे जेने नाम अफ़ामा आवियू छे आरसी इपी अने एछे रिजियोनल कॉम्प्रिहेंसीव इकनोमिक पार्टनर्शिप परन्तु भारत द्वारा आरसी इपी ना कॉंट्राक्ट पर हस्ताक्षर करवा मा आविया नथी केम कारण के भारत जे मांगो मुके ली बहजा ओगणी सने 2020 मां के भाई जो आमें आरसी इपी मां अमुक शर्तों साथे जोडाईशू तो ये शर्तों ने मानवा मां आवियू नथी बराबर चाइना, न्यूजिलेंड, आस्ट्रेलिया, जापान, साउथ खोर्या देशों जे छे आसियान अने अन्य देशों नुआ संग परन्तु भारते हजू सुधी आरसी इपी मां जोडायू नथी बराबर जापान, अस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड, साउथ कोरिया दरेगे भारत ने मना हुआनी गणी कोशिश करी परन्तु भारते सपस्ट शब्दों मां गई दीदू के जो आमें अत्यारनी शर्तों नहीं, तो ताजे तर्मा प्रादेशिक व्यापक आर्थिक भागी दारी येड लेगे, रसी इपी ए, साड़त रिसमी आसियान समिट नी साथे साथे रसी इपी नी शरू आथने मन्जूरी आपी छे, तेने चर्चाने फरी शरू करवानों मार्ग आपियो छे, जे अगाव भारत ने स्विकारवा मा निश्वड गयो हतो, अने कहीं हतो कि जो भारत फरी थी अरजी करे, तो तेना नवी जे शर्तों छे, तेने ध्यानमा लेवा मा आऊ छे, अवे जो वानों छे कि भारत आना पर सूस, स्टेंड ले छे, बराबर, अवे रसी इपी केम अगत्य हनों चे, कारण के आर्सी इपी ए वर्ल्ड नी बिगेस्ट ट्रेड डील छे, बराबर, 15 कंट्रीस, 2.2 बिलियन पीपल, अ कमबाइन जी डीपी ओफ 26.2 ट्रिलियन डॉलर, जो, केम 15 कंट्रीस, कारण के ताजे तर्मा, हाल पूर्तु भारत आमा जोडायू नते, जो तमने बार पीडा रंग मा रंगायेलू देखा तू न थी, बराबर, जयारे रसी इपी नी चर्चा थाइली, जयारे रसी इपी बना हुवानी वात चालो थाइली, तयारे आसियान देशों औने चो अन्य देशों चैना, भारत, ऑस्ट्रेलिया, नियूजीलेंड, साउथ कोरिया, अन तेमा 10 आसियान सब्गियों एडले के एस्सोसियेशन ओफ साउथ इस्ट एसियन निशन्स, तेमाज दक्षीन कोरिया, चीन, जापान, ऑस्ट्रेलिया, नियूजीलेंड नो समावेश थाई छे, फरीदी अंडरलाइन करू चू बारत आरसी इपी मा हाल पुर्तु परन्तु बारत माटे भारत नेटली फ्लेक्सिबिलीटी अपफ़मावी चे के बारत गमेद यारे इच्छे, खाली एक फोन उठावी ने के वाल होचे के बाई हमारे रसी इपी मा जूडा हूचे अने भारत माटे दरवाजा खुलना चे ते युएसे ने बाकाद राखे छे, जेने बहाजार सत्तर माँ ट्रांस्पेसिफिक पार्टनर्शिप्ती बीचेहट करी हादी आरसी इपी डी लंगे वाठागाटों बहार माँ शरू थाई हादी भारत पन आवाठागाटों बागातो परन्तु ओछा भावोती स्थानिक उत्पादनों ने नुकसान पहुचाड़ी शके तेवी चिन्ताने कारणे तेड़े बहाजार ओगणीस मा आरसी इपी माथी पोट्ता नी जे भागीदार यहदी दने पाची खेंची लिधी बराबर अवे शू छे आ ओचा भावोती स्थानिक उत्पादनों ने नुकसान तो जो आरसी इपी ए एक प्रकार नी ट्रेड डील छे एटले के दरेक देशो पुता ना जे इंपोर्ट पर लागता जे टेक्सीस छे मानिलो के भारत जो चाइना थी आउती वस्तू अपर ओछो टेक्सीस लगाड छे जो ये आरसी इपी नु सदस्य बने तो अवे चाइना नी वस्तू अल्रेड ये आटले बदो टेक्स लगाड ये पछी पण आटली सस्ती छे अने अल्रेडी ये भारत ना जे स्थानिक उत्पा दनो छे तेने गंबीर रूपे कॉंपीटिशन आपे छे जो आरसी इपी अंतर्ग तेने वधू टेक्स मा छूट भारत मा उत्पा दी थिताई चे तेलो कोने कौन खरीच चे बरावर बाकी ना देशो पण सस्ती वस्तू छे चाइना थी जाई चे देनेज करीच चे तो भारत ने आरसी इपी नो बो मोटो फाइदो देखातो न ती आने इटला माटे आरसी इपी मा भारते जुडावानी ना पाड़ी देली आरसी इपी ना सब्यो विश्वनी लगबग त्रीजा भाग नी वस्ती धरावे चे ताथा वैश्विक कुल स्थानी कुत्पा देले के जी डीपी ना ओगंत्री स्टका हिस्सो धरावे चे याने इटला माटे आरसी इपी इंटरनेशनल लिवल पर पर गणी अगत्यानी डील मानवा मा आवे चे भारत नू स्टेंड में अल्रेडी तमने समझावी दीदू आसियान समिट ने संबोधित करती वख़दे भारत आ प्रदेश मा शांतियाने स्थीर्ता माटे नी आवश्यक्ता पर प्रकाश पाड़ियो हतो परन्तु आरसी इपी अगे मोन जाडवी हतो केम कारण के वास्ताविक नियंद रने लेके लाइन ओव एक्चुल कंट्रोल साथे पुर्वी लदाख मा चाली रहेला लश्करी तणावना संदर बे चीन समर्थित जूतनू बोव मन न थी के भारत आरसी इपी मा जोडाई आ दर्मियान भारते जा अगला दरीके करवा मा वियू हतो बराबर अने एक्चुली चीन विरोधी पगलू छे बढ़ा बड़े चीन ने काउंटर करवा माठे जापान यू एसे न भारत द्वारा ऑस्ट्रेलियान आमंत्रण अप्फामा वेलू क्वाड मा बराबर अने माला बार एक्सरसाइज मा जो कि आप अगला हो RCEP संबंधित जापानी और अस्ट्रेलियान योजनाओ ने असर करी शक्या नहीं भारत ने RCEP परनी शरतों पर वाटागाटों समाप्त करी हादी के तेना हितो विरुद्य होवानू मानवा माउतो दू मैं गिदू ने के भारत पोताना खेडू तोने पोताना डेरी उद्योगने ने खासकरीने स्टील उद्योगने बण नुकसान पहुचाडवा मांगतू नथी भारत नी सवथी मोटी चिन्ताओ मानी एक आयातमा वृद्धी सामे अपुर्दी सुरक्षा हादी कारण के देना उद्योगने आशांका हादी के RCEP पर हस्ताक चीन मां थी सस्ता उत्पादानों भारतिय बजार मां आवी जशे अने थी भारतिय उत्पादानों ने नुकसान था चीन नी विस्त्रूत शक्ती प्रादेशी गखंडित्ता ने सार्वभवमत्वनों अनादर करदा दर्याईक शेत्रमा विश्वासने गटार दी क्रियाओ अने बना वो तरफ पन भारते लोकों नी नजर करी है थी उदार अंदर के बाकिस्तन न कपजाई ठड़ना कश्मीर मा एलेसी और चीनी प्रवरुत्तियों पर चाली रहला दनाओ तो भारते आ बद्धी जवस्तू उपर प्रकाश पाड़ी होतो के आहू कर्शो तो आ चाल अने बीजो टोपिक छे आर्टीकल 32 अव दी कॉंस्टिडूशन बराबर बंदार अनों बत्रिस्म अनुच्चेद शूँचे अनों संदर्व शूँचे कौनी साथे संबंध थी छे ए तमारे वाच्वानों जो कोई डाउट होई तो तमें मने पुछी शको छो अनुचे अनुचे शूँचे हम जोगिए से खिळ शूफ